Information Technology Centre को Subscribe करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। हम शेयर बाजार की सीरीज लेके चल रहे हैं जिसमें मैं कंप्लीट शेयर बाजार की नॉलेज आपको देने का पूरा प्रयास कर रहा हूं। उसी क्रम में आज हम देखने वाले हैं OFS की 100% सही और संपूर्ण जानकारी, जिसे Offer For Sale भी कहते हैं। इसका कंप्लीट एनालिसिस लाया हूं मैं। मेरे वीडियो थोड़े लंबे होते हैं क्योंकि उसमें फुल एनालिसिस आपको देखने को मिलता है। तो आज हम देखने वाले हैं OFS कौन सी कंपनी ला सकती है, OFS क्या होता है, रिजर्वेशन इन OFS ये क्या है, फ्लोर प्राइस क्या होती है OFS में, OFS की घोषणा कितने दिन पहले होती है, OFS की टाइमलाइंस क्या होती है, OFS में कोई लॉट साइज होती है क्या, सिंगल क्लियरिंग प्राइस ये क्या होती है, मल्टीपल क्लियरिंग प्राइसेस, OFS में निवेश कैसे करें, कंप्लीट डिटेल OFS के बारे में यहां देखने को मिलेगी। तो चलते हैं इसको OFS को देखते हैं। सबसे पहले कंपनीज फंड्स कैसे रेज करती है, मैं आपको पहले वाले वीडियो में भी बता चुका हूं। कंपनीज फंड रेज करने के चार तरीके होते हैं, डेट, IPO, Rights Issue और FPO. सर यहां OFS तो है ही नहीं, बिल्कुल सही है। क्यों नहीं है, इसका कारण देता हूं। यह है कंपनी द्वारा फंड रेज करने के तरीके। तो OFS से कंपनी फंड रेज नहीं करती है, ये क्लियर कर लो। OFS से कंपनी फंड रेज नहीं करती है, इसी कारण से यहां उसका नाम नहीं है OFS का। तो फिर कौन रेज करता है OFS से फंड? तो देखो प्रमोटर्स फंड्स कैसे रेज करते हैं। प्रमोटर्स को यदि पैसे की जरूरत है या सेबी की गाइडलाइंस के कारण उन्हें अपने शेयर्स बेचने पड़ रहे हैं तो प्रमोटर्स OFS लाते हैं, जिसे Offer For Sale कहते हैं। यानी कि कंपनी खुद नहीं लाती है, कंपनी अपने शेयर्स नहीं बेचती है, प्रमोटर्स अपने शेयर्स बेचते हैं। यानी कि कहने का मतलब OF Offer For Sale में या OFS में नए शेयर्स बिक्री के लिए मार्केट में नहीं आते, बल्कि जो पहले से प्रमोटर्स के पास शेयर्स हैं उन्हीं को बेचा जाता है जनता को। क्यों लाया जाता है? या तो हो सकता है प्रमोटर्स को पैसे की जरूरत हो, पहली चीज तो ये, या सेबी की गाइडलाइंस भी होती है कि किसी कंपनी में कितने परसेंट प्रमोटर्स के पास शेयर होना चाहिए, इसकी गाइडलाइंस होती है। तो अगर वो उस गाइडलाइन में नहीं आ रहा हो या मान लो उस गाइडलाइन से ज्यादा उसके पास शेयर्स हो, तो फिर क्या होगा, उसको अपने शेयर्स बेचने पड़ेंगे। ठीक है, कई बार प्रमोटर्स के पास 90-90% तक शेयर्स होते हैं, तो ऐसे में वो सेबी की गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए कुछ परसेंट शेयर्स वो मार्केट में बेचने के लिए लाता है। तो इसी को Offer For Sale कहते हैं। ठीक, अब आगे देखते हैं OFS कौन सी कंपनी के प्रमोटर्स ला सकते हैं, ये भी क्लियर कर लो। OFS लाने का अधिकार केवल उन्हीं प्रमोटर्स को होता है जिनकी कंपनी पहले से शेयर बाजार में लिस्टेड है।
जो कंपनी अभी तक शेयर बाजार में लिस्ट नहीं हुई है वो IPO लाती है, और जो कंपनी लिस्ट हो गई है वो FPO लाती है, और जो कंपनी लिस्ट हो चुकी है और उसके प्रमोटर सेल बे, शेयर्स बेचना चाहते हैं वो OFS लाता है। तीनों में क्लियर हो गया। कोई कंपनी अगर शेयर बाजार में लिस्ट नहीं हुई है और फंड रेज करना चाहती है, IPO लाएंगे। कोई कंपनी शेयर बाजार में लिस्ट हो चुकी है और फिर फंड रेज करना चाहते हैं तो वो FPO लाएंगे। और कोई कंपनी शेयर बाजार में लिस्ट हो चुकी है लेकिन उसके प्रमोटर्स को शेयर बेचना है तो OFS लाया जाता है। ठीक, मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से मार्केट की 200 कंपनीज के प्रमोटर्स ही OFS ला सकते हैं। जो मार्केट में 200 कंपनीज टॉप की होती है, जो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से निर्धारित किया जाता है, वो OFS लाने के हकदार होते हैं। फिर आगे देखते हैं, OFS में केवल प्रमोटर्स ही शेयर बेच सकते हैं क्या? ऐसा है क्या कि केवल प्रमोटर्स ही शेयर बेच सकते हैं OFS में? तो इसका भी आंसर देख लीजिए। Any non promoter share holder of eligible companies holding at least 10% of share capital may also offer shares through the OFS mechanism. यदि किसी कोई नॉन प्रमोटर है, कोई प्रमोटर नहीं है किसी कंपनी में, लेकिन उसके पास उस कंपनी की 10% से ज्यादा के शेयर हैं, तो भी वो OFS के थ्रू अपने शेयर्स बेच सकता है। तो यानी कि प्रमोटर होना जरूरी नहीं है शेयर्स बेचने के लिए, कम से कम 10% शेयर के मालिक हो आप, तो आप OFS के थ्रू आप शेयर्स बेच सकते हैं। अब आगे देखते हैं, सरकारी कंपनियों में सरकार अपनी हिस्सेदारी कैसे बेचती है। आपने सुना होगा देश बेच दिया, सरकार ने देश बेच दिया, ये काफी स्लोगन चला है अभी थोड़ा सा। तो वो होता क्या है अर्थशास्त्र में, मैं आज आपको उसका डिटेल बताऊंगा। सरकारी कंपनियों में सरकार द्वारा सरकारी कंपनियों में अपनी हिस्सेदारी बेचना विनिवेश या डिसइन्वेस्टमेंट कहलाता है। ठीक है, ये डिसइन्वेस्टमेंट क्या होता है? इकोनॉमिक्स की भाषा में, अर्थशास्त्र की भाषा में डिसइन्वेस्टमेंट एक अच्छी पॉलिसी मानी जाती है। उन्नीस सौ इक्यानवे में, मैं थोड़ी सी जानकारी दे दूं, उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत की हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। तब उस वक्त तत्कालीन डॉक्टर मनमोहन सिंह वित्त मंत्री थे, वो विनिवेश की नीति लेके आए भारत में, उदारीकरण, एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की नीति लेके आए थे, जिसके तहत भारत ने जो सरकारी कंपनियां, जो पहले हमारे देश में सरकारी कंपनियों का बोलबाला होता था, सरकारी कंपनियों में भ्रष्टाचार और उनकी इनएफिशिएंसी के कारण उनको धीरे-धीरे प्राइवेट करने की पॉलिसी लाई गई। तो ये विनिवेश नीति उन्नीस सौ इक्यानवे से चल रही है, तब से भारत सरकार हर साल सरकारी कंपनियों को बेचती आ रही है। तो आज की बात नहीं है कि हम ये बेच रहे हैं, इसी को अर्थशास्त्र में विनिवेश कहते हैं। अब ये देख लीजिए, सरकारी कंपनियों में सरकार अपनी हिस्सेदारी अगर बेचना चाहती है तो वो जनरली क्या लाती है, OFS, उसके द्वारा वो अपनी हिस्सेदारी को बेचती है।
फिर आगे देखते हैं OFS क्या होता है। OFS की full form offer for sale है ऑब्वियसली। ऑफर का मतलब क्या है? कुछ देना, कुछ ऑफर किया जा रहा है, ठीक है। सेल का मतलब है डिस्काउंटेड प्राइस पर शेयर्स की बिक्री। कहने का मतलब OFS के थ्रू डिस्काउंटेड प्राइस पर शेयर्स की बिक्री की जा रही है मार्केट प्राइस से कम पर, उसे ही OFS कहते हैं। अब आगे देखते हैं फ्लोर प्राइस क्या होती है। Floor price is the minimum price of shares lower level at which bids can be made for an OFS। तो फ्लोर प्राइस वो मिनिमम प्राइस होती है जिस पर आप बिडिंग लगा सकते हो, जिस पर आप बोली लगा सकते हो, जो कंपनी ने तय कर रखी है कि इससे नीचे कीमत पर मैं अपने शेयर्स नहीं बेचूंगी। कंपनी मतलब प्रमोटर्स या 10% से ज्यादा जिसके पास शेयर्स है, ठीक है। The floor price is less than the market price. Obviously अगर मार्केट प्राइस से फ्लोर प्राइस कम नहीं होगी तो क्यों खरीदेंगे हम उनसे शेयर, हम डायरेक्ट मार्केट से खरीद लेंगे ना शेयर, इसलिए फ्लोर प्राइस को मार्केट प्राइस से नीचे ही रखा जाता है। Buyers can not bid below the floor price. जैसे कि मैं पहले बता चुका हूं, फ्लोर प्राइस से नीचे की कीमत पर बायर्स बिड नहीं कर सकते, वो मिनिमम फ्लोर प्राइस के लिए बिड कर सकते हैं और उससे ऊपर तो वो जा ही सकते हैं obviously. The floor price shall be disclosed while submission of the OFS notice on T one day. और फ्लोर प्राइस की घोषणा कब की जाती है? ट्रेडिंग जिस दिन वो OFS शेयर्स बिकेंगे उसको ट्रेडिंग डे कहेंगे और उससे एक दिन पहले फ्लोर प्राइस की घोषणा की जाती है। यानी कि कोई 10-15 दिन पहले या एक महीने पहले कंपनी OFS की घोषणा करके फ्लोर प्राइस नहीं बताती, बल्कि कल है ट्रेडिंग डे, उससे एक दिन पहले वो डिस्क्लोज करेगी कि हमारी फ्लोर प्राइस ये है। क्यों करती है कंपनी ऐसा? ताकि ये नहीं हो कि मार्केट में भाव बहुत ज्यादा गिर जाए और वो जो मार्केट प्राइस है वो कंपनी की फ्लोर प्राइस के बराबर आ जाए, इसलिए ऐसा करती है। ठीक, फिर आगे देखते हैं रिजर्वेशन इन OFS, ये क्या है? सेबी के नियमों के मुताबिक कंपनी को 10% शेयर्स रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए और 25% शेयर्स म्यूचुअल फंड और बीमा कंपनियों के लिए आरक्षित रखना अनिवार्य है इस कैटेगरी में। ठीक है, an investor can invest up to 2 lakh rupees under retail category in one company's OFS। यदि कोई इन्वेस्टर 2 लाख रुपए तक इन्वेस्ट करना चाहता है तो वो रिटेल कैटेगरी में इन्वेस्ट करेगा, अदरवाइज फिर वो दूसरी कैटेगरी जो एनआईआई की आती है उसमें इन्वेस्ट कर सकता है। फिर आगे देखते हैं OFS की घोषणा कितने दिन पहले होती है। तो देखो, सेबी के अनुसार यदि कोई company offer for sale OFS जारी करना चाहती है तो उसे OFS जारी करने से 2 दिन पहले इसकी सूचना एक्सचेंज को देनी होगी और साथ ही एनएसई की वेबसाइट पर भी इसकी सूचना प्रसारित की जाती है। कहने का मतलब ज्यादा दिन नहीं, दो दिन जब भी वो ऑफर्स ऑफर्स फॉर सेल लाएगी उसके बिल्कुल दो दिन पहले ही बताएगी, यानी कि आपको पता ही नहीं चलेगा कब कौन सी कंपनी OFS लाई और वो आकर चली भी गई, आपको पता ही नहीं चलेगा। क्यों क्यों रखा जाता है इतना सीक्रेट? ताकि मार्केट में प्राइस ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं हो उस कंपनी के शेयर्स की, इसलिए रखा जाता है। फिर है OFS टाइमलाइंस क्या है, देखो इसकी टाइमलाइन देख लो आप। The duration of the offer for sale shall be as per the trading hours of the secondary market. जो भी सेकेंडरी मार्केट में ट्रेडिंग आवर्स होते हैं Share Market में, वो है इसके लिए। And will be open for two trading days, ये दो दिन के लिए खुलती है इसकी ट्रेडिंग। OFS की शेयर्स की ट्रेडिंग दो दिनों के लिए खुलेगी। ऑन टी डे, यानी कि टी डे मतलब trading day, on T day only for non retail investors will be permitted to place their bids. जो टी डे है यानी कि पहले दिन, दो दिन होते हैं ट्रेडिंग के, मैंने बताया दो दिन रखे गए हैं ट्रेडिंग के, तो पहले दिन, टी का मतलब पहले दिन ट्रेडिंग के केवल नॉन रिटेल इन्वेस्टर्स ही, नॉन रिटेल इन्वेस्टर्स ही इसमें बिड कर सकते हैं, अपने शेयर्स की बोली लगा सकते हैं। और टी प्लस वन डे में कौन लगा सकता है? दो दिन होते हैं तो टी वाले दिन तो ये लगा सकते हैं नॉन रिटेल इन्वेस्टर्स बोली, और T plus one day for retail investors and for non retail, इसमें रिटेल इन्वेस्टर्स भी बोली लगा सकते हैं, नॉन रिटेल भी लगा सकते हैं। लेकिन नॉन रिटेल में कौन लगाएगा? Who choose to carry forward their bids to T plus one day orders shall be placed during trading hours. The cut off time for placing OFS orders is 2:30 PM on the offer end date in Zerodha. Zerodha में ऑफर एंड डेट को ढाई बजे तक ही आप इसकी बिडिंग कर सकते हो, ऑर्डर को प्लेस कर सकते हो, ये भी ध्यान रखना। फिर आगे देखते हैं बिड लोट क्वांटिटी या बिड लोट या बिड क्वांटिटी क्या होती है, इसको देखो। बिड लोट या लोट साइज का तात्पर्य उस मिनिमम शेयर क्वांटिटी से होता है जिसके अनुसार या फिर उसके मल्टीप्लिकेशन में ही ग्राहकों को शेयर्स के लिए बोली लगानी होती है। कहने का मतलब ऐसी मिनिमम क्वांटिटी जिसे आपको खरीदना अनिवार्य होता है उसे हम लोट साइज कहते हैं। लेकिन OFS में कोई भी लोट साइज नहीं होता। A buyer can even purchase a single share. यहां कोई लोट साइज नहीं है। मान लो लोट साइज क्या होती है, मान लो लोट साइज IPO में होती है, ठीक है, वहां 100 शेयर की लोट साइज है, तो 100 शेयर का मतलब कि आप 100 शेयर से कम की बोली नहीं लगा सकते। लेकिन OFS में कोई लोट साइज नहीं है, आप एक शेयर खरीदो या हजार शेयर खरीदो, आप कितना भी बिड लगा सकते हो, यहाँ कोई आपके ऊपर पाबंदी नहीं है, तो यहाँ लोट साइज नहीं होती। सिंगल क्लियरिंग प्राइस ये क्या होती है OFS में? Single clearing price is the price at which the shares are allocated to the successful bidders in a proportionate basis methodology. इसमें क्या होता है, सिंगल क्लियरिंग प्राइस यानी कि सबको एक ही कीमत पे शेयर्स मिलेंगे। OFS में सबने अलग अलग बोली लगाई, लेकिन एक एवरेज निकाला जाता है और उस एवरेज के थ्रू सिंगल क्लियरिंग प्राइस होती है, यानी कि सबको एक ही कीमत पे।
कंपनी देख लेती है हाईएस्ट प्राइस किसने लगाई है, तो जो टॉप हाईएस्ट प्राइस लगाने वाले होते हैं उन सबका एक एवरेज निकालती है वेटेज करके, और उसके थ्रू फिर सबको एक ही कीमत पे देती है। ये नहीं कि मान लो कंपनी ने 150 रखी प्राइस, अब मैंने 180 पे लगा रखी थी बोली, तो मुझे भी 150 पे ही मिल जाएगा 180 लगाने के बावजूद। क्यों? क्योंकि वो सिंगल क्लियरिंग प्राइस आई है उसकी। In single clear in single price clearing all the investors get the shares with identical price. केवल आइडेंटिकल प्राइस पर ही शेयर्स मिलेंगे, अलग अलग कीमतों पर शेयर्स नहीं मिलते हैं। It is also known as cut off price, और इसी को जनरली कट ऑफ प्राइस भी कह देते हैं कि जो हाईएस्ट प्राइस होती है उसको कंपनी ले लेती है एवरेज प्राइस के रूप में और उसके अनुसार वो डीलिंग कर देती है। ठीक है, अब देखते हैं आगे मल्टीपल क्लियरिंग प्राइसेस, ये क्या होता है OFS में? Multiple clearing prices are the prices at which the shares are allocated to the successful bidders in a price priority methodology. इसमें क्या होता है कि जो ज्यादा बोली लगाएगा उसे शेयर्स दिया जाएंगे, यानी कि जो जो ऊंची बोली लगाएगा उसी को ही शेयर्स मिलेंगे और उसी भाव पर मिलेंगे। यानी कि अलग अलग शेयर्स की अलग अलग कीमत होगी अगर मल्टीपल क्लियरिंग प्राइजेस वाला OFS लाया गया है तो। ठीक, in multiple price clearing all the investors get the shares at a price on a preference basis. जैसे जैसे मैंने बोली लगाई वैसी वैसी कीमत पर मुझे टॉप बिडिंग के आधार पर मुझे शेयर्स मिल जाएंगे। यानी कि किसी को अगर मान लो जिसने ज्यादा बोली लगाई है उसे ज्यादा कीमत पर वो शेयर मिलेंगे, थोड़ी सी कम वाले को भी मिल जाएंगे, थोड़ी सी कम वाले को भी, अलग अलग डिफरेंट प्राइस पर वो शेयर सबको मिल जाएंगे जो भी रेंज में आएगा। फिर आगे देखते हैं अंडर सब्सक्रिप्शन OFS, ये क्या होता है? जब OFS डिमांड कम हो और OFS की सप्लाई ज्यादा हो तो उसे अंडर सब्सक्रिप्शन कहेंगे कि जितना शेयर्स लाया गया था बिक्री के लिए उतनी डिमांड नहीं हुई तो उसे हम अंडर सब्सक्रिप्शन OFS कहेंगे। और ओवर सब्सक्रिप्शन OFS क्या होगा? जब OFS डिमांड ज्यादा हो OFS सप्लाई से तो उसे ओवर सब्सक्रिप्शन कहेंगे कि डिमांड ज्यादा हो गई किसी कारणवश तो उससे क्या होगा, उसकी डिमांड ज्यादा होगी तो वैल्यू भी उसकी फिर बढ़ने लग जाएगी। फिर है OFS में निवेश कैसे करें। फाइनली OFS में निवेश करने के लिए आपके पास डीमेट अकाउंट भी होना जरूरी है और ट्रेडिंग अकाउंट होना भी जरूरी है, ये दोनों अकाउंट होने चाहिए। और आपके उसके बाद आप केवल अपने ब्रोकर के प्लेटफॉर्म का यूज कर सकते हैं। यहाँ एप्लीकेशन नहीं होती OFS में, ठीक है ना। यहाँ क्या होता है, आपके पास जो ब्रोकर होता है जैसे जीरोधा है, फाइव पैसा डॉट कॉम है, बहुत सारे हैं ना, ये सारे के सारे हैं ब्रोकर्स Share Market की दुनिया में अच्छे ठीक है, इनके थ्रू ही आप OFS में निवेश कर सकते हैं। आप पर्सनली कहीं बैंक में जाकर यहां से नहीं कर सकते, आपको ब्रोकर के पास ही उसके प्लेटफॉर्म का यूज करते हुए आपको OFS में निवेश करना है। अब OFS में निवेश करना चाहिए क्या? हाँ, डेफिनेटली करना चाहिए। क्यों करना चाहिए, कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए? सरकारी कंपनियों में अक्सर आपने देखा होगा कि सरकारी कंपनियों में क्या होता है, जनरली सरकार क्यों बेचती है अपनी हिस्सेदारी? एक तो घाटा हो रहा होता है, ठीक है, और घाटा क्यों होता है? मिसमैनेजमेंट के कारण घाटा होता है, सीधी सी बात। अगर कंपनी, सरकारी कंपनी अपना विनिवेश करती है, प्राइवेटाइजेशन कर देती है, उसको डिसइन्वेस्टमेंट करके, तो क्या होगा आने वाले टाइम में जब प्राइवेट हाथ में वो कंपनी जाएगी तो वो अच्छा परफॉर्म करने लगेगी निश्चित रूप से, ठीक। तो सरकारी कंपनी जब आप OFS लेके आए तो आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, वहां आपको फायदे के चांस ज्यादा है क्योंकि सरकार अपनी हिस्सेदारी बेच रही है। क्यों? क्योंकि वो प्राइवेटाइजेशन करना चाहती है, इसलिए वो घाटा हो या नहीं हो। कई बार जो अच्छी कंपनियां होती है जिनमें सरकार को प्रॉफिट हो रहा है उसके बावजूद भी वो उसको बेचती है। क्यों? क्योंकि भारत ने प्राइवेटाइजेशन की पॉलिसी को यूज कर रखा है उन्नीस सौ इक्यानवे से।
मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण शेयर बाजार और NPS नेशनल पेंशन स्कीम की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट चेक करें, Information Technology Centre चैनल को Subscribe कर लें और आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।